Hello Friends, Love Tips YouTube Channel में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज के वीडियो में हम देखने वाले 5 ऐसे बेस्ट हिंदी डायलोग जो बॉलियूड की पिच्चरों के होंगे उन डायलोग के साथ हम सामने वाले को इंप्रेस कैसे करें या तो भी सामने वाले को I love you कैसे करें तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो को देखने के बाद ये दो चीजे आप में आएगी सबसे पहला तो जो लोग सीधा I love you नहीं बोल पाते हैं वो भी प्रपोस कर पाएंगे दोस्तों कुछ लोग होते हैं जो सीधा इलवी नहीं बोल पाते हैं उनके लिए बहुती खास अच्छी तरकीब है और दूसरा फाइदा ये होगा कि सामने वाले को special feel के साथ आप impress कर पाएंगे क्योंकि दोस्तों सीधा आईलवी बोलना और टेड़ी मेड़ी अलग तरीके से आईलवी बोलना उसमें एक अलग impression पड़ता है तो चलिए दोस्तों पांचों डायलोग देख लेते हैं दोस्तों अगर ऐसा आप सामने वाले से कहेंगे तो वो impressed तो होगे लेकिन उन्हें लगेगा कि आप उनके साथ जीना चाहते हैं एक अपने philosophical बात के साथ एक अच्छी बात के साथ उन्हें प्रपोस किया उन्हें I love you कहा दोस्तों नम्बर 4 पर जो डायलोग है वो है फना मुवी का हम से दूर जाओगे कैसे दिल से हमें बुलाओगे कैसे हम वो खुश्बू है जो सांसों में बसती है खुद की सांसों को रोक पाओगे कैसे दोस्तो ये भी एक प्रपोस का तरीका है कि मैं आप में हूँ आप मेरे बारे में सोचती है वो मुझे पता है तो आप मुझे कैसे बूला पाओगे उससे अच्छा है कि आप मेरे कुछ वक्त बिता लो और हम साथ में जीते हैं तो दोस्तो ये भी एक बहुत ही अच्छा है इंदी डायलोग है नमबर तीन पर जो डायलोग है वो है अंदेरे में अगर किसी का साथ होना तो अंदेरा कम लगता है दोस्तो काबिल मुवी का ये बहुत ही अच्छा डायलोग है और दोस्तो साइद ये डायलोग आपको काबि अच्छी है अन्देरे से मतलब है कि जिन्दगी में अगर किसी का साथ हो तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है हमें डर कम लगता है और जीने में मजाता है तो दोस्तो यह डायलोग का आप इस्तेमाल कर सकते हो नमबर दो पे जो डायलोग है आसी की टू का वो बहुत ही अच्छा डायलोग है ये जिन्दगी चलतो रही थी पर तेरे आने से मैंने जीना शुरू किया दोस्तों ये बहुत ही अच्छी बात है ये दो लाईने अलग मतलब बताती है एक गहरा मेनिंग बताती है कि मैं जीतो रहा था लेकिन आप आए और जिन्दगी में बहार आए ये ऐसी कुछ बात हो गई तो दोस्तों सामने वाला इससे इंप्रेस हो ही जाएगा दोस्तों नमबर वन पे जो डायलोग है हो मुझे बेहदी पसंद आया है और आपको भी शायद पसंद आयेगा ही आयेगा दोस्तों नमबर वन पे जो डायलोग है वो मैं जब डायलोग बताऊंगा तब आपको मुझे कॉमेंट करके कहना है कि ये कौन सी मूवी का डायलोग है और दोस्तों देखते हैं किसका सच निकलता है तो dialogue है प्यार तो बहोत लोग करते है लेकिन मेरे जैसा प्यार कोई कर नहीं सकता क्योंकि किसी के पास तूम जो नहीं हो दोस्तों ये बहुत ही प्यारी और स्वीट बात है सामने वाले को ऐसा कहना कि तेरे जैसा कोई नहीं है इस दुनिया में तुम मेरे पास हो इसलिए मैं आपके साथ इतना अच्छा इतना गहरा इतने बहतरीन तरीके से प्यार कर पा रहा हूँ और दोस्तो ऐसा कहना प्रपोस करने का बेस तरीका माना जाएगा I love you सीधा तो आप नहीं बोलेंगे लेकिन ये I love you, I like you, I am yours सब कुछ आपने इसमें बोल दिया और दोस्तो ये बहुत ही बढ़िया बात साबित हो सकती है तो दोस्तो ये पाँचो में से कोई भी डायलोग पिक करके आप अपने सामने वाले पाट्नर को प्रपोस करने के लिए, इंप्रेस करने के लिए या तो फिर इन डायरेक्ली I love you बोलने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो पाँचो डायलोग दोस्तो बहुत ही अच्छे है, बहुत ही खास है पाँचो में से कोई भी आप ले सकते हो पाँचो में से सबसे अच्छा कौन सा लगा, मुझे कॉमेंट करके जरू बताइए और हाँ दोस्तो, नंबर वन पे जो हमारा डायलोग था उसकी मुवी का नाम कौन सा है, वो भी आपको कॉमेंट करना है देखते हैं कौन सही आता है चलिए दोस्तो, वीडियो के एंडिंग में एप्रिसेटिंग कॉमेंट्स पिक कर लेते हैं दोस्तो, मैंने एक वीडियो डाला था तो उपर आइकाट पर क्लिक करके देख सकते हो तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तो, फ्रेंट्स वीडियो को देख रहे सारे जीए बीए फ्रांजा, मजनू, लेला जो भी हो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए, कोई सवाल या सुजा हो तो मुझे कमेंट करके बताए मैं पढ़ना चाहूंगा थैंक्यू दोस्तो, नो बैटर, लिव बैटर